So hello friends, once again I am front of you all, I am Dharmendra और आप देख रहे हैं indiavisit. सो indiavisit पे आज मैं क्या बताने वाला हूँ आप सभी को। आज जो का जो टॉपिक है वो आपने थंबनेल देख के समझ ही गए होंगे, स्टूडेंट्स के लिए स्टूडेंट क्या कर सकते हैं एजुकेशन के साथ साथ। देखिए वो दौर चला गया है, अब आप 2020 में हैं या 2021 में हैं या 2022 में हैं। अब वो दौर चला गया है कि बच्चे एक टाइम में क्या करते थे, सुबह उठ के अखबार बांटा करते थे या कहीं स्कूल टाइम के बाद या कॉलेज टाइम के बाद कहीं पार्ट टाइम पे काम पे लग जाते थे। अब लोग शर्म महसूस करते हैं क्योंकि हमारे पास स्मार्टफोन आ गया है, हमारे दोस्त बहुत सारे हो गए हैं, काम करने में उनको हेजिटेशन होती है, या बुक की शॉप पे लग जाते थे, किसी पार्ट टाइम में इवनिंग में लग जाते थे और वो काम करना शुरू करते थे, उनसे उनकी इनकम थोड़ी बहुत शुरू हो जाती थी, जिनसे फीस निकल जाती थी या उनका पॉकेट मनी जो खर्च होता है वो निकल जाता था। तो अब स्टूडेंट ऐसा करने से थोड़ा हेजिटेट होते हैं या बहुत स्टूडेंट ऐसा नहीं करना चाहते हैं। जो शहरों में रह रहे हैं, जो गांव में रह रहे हैं, उनके पास शायद उतने ऑप्शंस ही नहीं हैं। जो सुबह स्कूल गए या कॉलेज गए और शाम को बस पकड़ के वापस अपने गांव में चले जाते हैं। तो सबके लिए, आप सबके लिए, आप कहीं से भी हैं, किसी भी गांव से भी बिलोंग करते हैं या कहीं भी शहर में रहते हैं, किसी मोहल्ला कॉलोनी कहीं भी रहते हैं, आप सभी के लिए एक छोटा सा काम बहुत अच्छा हो सकता है। आपके पास फ़ोन है, आप दो काम ऐसे कर सकते हैं, एक वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं, वीडियो बना सकते हैं और यूट्यूब के लिए काम कर सकते हैं और फेसबुक के लिए काम कर सकते हैं, जो धीरे-धीरे आपको ग्रोथ रेट देगा और आने वाले टाइम में इनकम सोर्स जनरेट करेगा। पहला तो ये है। दूसरा, आप अगर आपके पास स्कूल और कॉलेज के बाद आपके पास सच में 3-4 घंटे टाइम होते हैं, बिल्कुल होते हैं, तो आप जहां भी हैं अपने एरिया में पता करें, देखें, गूगल करें कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग कौन सिखा रहा है, क्योंकि आने वाले टाइम में ग्राफिक डिज़ाइनिंग की बहुत बड़ी डिमांड है। अब आप कहेंगे मुझे कैसे पता कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग की बहुत बड़ी डिमांड है? बहुत सिंपल सी चीज़ है। देखें, वाइट हैट के ऊपर सभी को कोडिंग सिखाया जा रहा है, वहाँ ग्राफिक डिज़ाइनिंग नहीं सिखाया जा रहा है, आपको कोडिंग करना सिखाया जा रहा है। और जितना ज़रूरी कोडिंग है उतना ही ज़रूरी ग्राफिक्स है। कोडिंग क्या करता है, एक वेबसाइट, एक एप्लीकेशन को जनरेट करता है, एक आइडिया को, एक मशीन को एक एक्टिव रूप में बना देता है। जैसे कि फ़ोन है, मैंने क्लिक किया, एक बटन को क्लिक किया और वो कैमरा मेरा ऑन हो गया या audio recording, video recording on हो गया। वो एक मशीनी प्रोसेस है या बैकएंड में जो सॉफ्टवेयर बनाए गए हैं उसकी कमांड को एक्सेप्ट करने के लिए, बट वो जो आइकन है वो ग्राफिक डिज़ाइनिंग डिज़ाइन करता है। उसमें बहुत बड़ी रेंज है, बहुत क्वालिटीज़ चाहिए, बहुत डिज़ाइनिंग का वर्क है। आप जितनी मूवीज़ देखते हैं, पोस्टर्स देखते हैं, यूट्यूब के थंबनेल्स देखते हैं, कोई भी सॉन्ग के पोस्टर्स देखते हैं, या जितने भी आप कोई फोटोग्राफी के साथ आप कोई पैम्पलेट देखते हैं, मैगजीन्स देखते हैं, वेबसाइट्स देखते हैं, जहां भी आपको कोई भी कलर दिख रहा है वाइट के अलावा, कोई भी डिज़ाइनिंग दिख रहा है, कोई भी फॉन्ट दिख रहा है, कुछ लिखा हुआ है, कुछ बनाया हुआ है, वो सब कुछ ग्राफिक डिज़ाइनिंग के अंदर है। सॉफ्टवेयर अलग-अलग हैं, फोटोशॉप यूज़ करते हैं, कोरल ड्रॉ यूज़ करते हैं, इलस्ट्रेटर यूज़ करते हैं, तो ये सारी चीज़ें डिज़ाइनिंग में यूज़ होती है बेसिकली। तो ये डिज़ाइनिंग के जितने भी चीज़ें हैं वो आप कहीं भी सीख सकते हैं। अच्छी बात यह है कि आपको इंडिया में मैक्सिमम जगह पर ऐसे बहुत से एरिया हैं, बहुत कम एरिया हैं, मैं उल्टा बोलना चाहता हूँ, बहुत कम एरिया हैं जहाँ ये चीज़ें अवेलेबल नहीं हैं। अदरवाइज मैक्सिमम प्लेस पर आपको ये अवेलेबल हो जाता है, या नहीं भी अवेलेबल है कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आपको सिर्फ एक सिंपल कंप्यूटर चाहिए, हाईटेक कंप्यूटर नहीं चाहिए। फोटोशॉप, कोरल ड्रॉ, इलस्ट्रेटर, तीन सॉफ्टवेयर आप यूट्यूब से ही सीख सकते हैं। आप इस चीज़ को सिर्फ वीडियोस देखने में या टाइम वेस्ट में टाइम वेस्ट ना करें। आप ट्राई यही करें, इन चीज़ों को शुरू करें सीखना। पहली बात सीखें, और सीखने के साथ साथ आप अपनी एक कंपनी खड़ी कर सकते हैं, एक पेज बनाइए। अब कंपनी खड़ी करने के लिए आपको कोई रजिस्ट्रेशन नहीं करवाना है, बहुत सिंपल है, एक पेज बनाइए और अपना काम उसके ऊपर डालिए। वो सबसे बड़ा एक platform जो डिजिटल चीज़ें बदल रही हैं उसको जल्दी एक्सेप्ट कर लीजिए। लोग धीरे-धीरे आपसे जुड़ना शुरू हो जाएंगे, आपके फ्रेंड, फैमिली, सर्कल, उसके बाद वो शेयर करना शुरू कर देंगे कि और वो लोगों को बताना शुरू कर देंगे। और यही platform आपको आने वाले टाइम में एक बहुत बड़ा बाज़ार बन जाएगा, जहां से आपको काम आना शुरू हो जाएगा। अच्छे से टैग लगाइए जो आप बना रहे हैं। ये चीज़ आपको इनकम सोर्स, अभी आपको शायद जब आपको नहीं आता है आप सोच रहे होंगे क्या करके क्या कर लेंगे, शायद होगा नहीं होगा, लेकिन इस बात को बहुत अच्छे से समझिए, जिस कंट्री में आप रह रहे हैं, सपोज़ अगर आप इंडिया में देख रहे हैं, बहुत बड़ी कंट्री है, बहुत बड़ी। जब मुझे सिर्फ फ़ोटोशॉप आता था, जब मुझे सिर्फ फ़ोटोशॉप आता था उस टाइम पे मैंने कोरल नहीं आता था, तो मैं खुद अपने लोगों के लिए लोगों को पे करता था 500, 600, 1000 अपनी कंपनीज के लिए। उसके बाद मैंने कोरल ड्रॉ खुद सीखा और फिर मुझे पे करना बंद करना, मुझे वन टाइम पे करना पड़ा और मैंने वो सॉफ्टवेयर को वन मंथ में प्रॉपर सीख लिया और फिर अब खुद के लिए जितनी भी डिज़ाइनिंग होती है मैं खुद ही करता हूँ। तो ट्राई आप खुद करें कि आप खुद से सीखें और आगे अपना एक नया बिजनेस शुरू करें। So thank you for watching this video.